मीडिया बहुजन नेताओं को आपस में लड़वाने की चाहे लाख कोशिश कर ले, पर chandrashekhar azad ऐसा होने नहीं देंगे। मीडिया चाहती है कि chandrashekhar azad कुछ बोले, मायावती पर बोले, और chandrashekhar azad बोले भी, लेकिन वो नहीं जो मीडिया चाहती थी, वो बोले जो पूरा बहुजन समाज चाहता था। आखिर chandrashekhar azad ने क्या बोला, ये पूरी खबर विस्तार से समझेंगे। नमस्कार, मैं BEAUTY GIRI और आप देख रहे हैं national dastak. जी हाँ, जिस तरीके से मीडिया लगातार कोशिश करते रहती है कि आपस में akhilesh_yadav, mayawati और चंद्रशेखर का कोई ना कोई भिड़ंत हो जाए, एक दूसरे के लिए कोई ना कोई बयानबाजी शुरू कर दे और इसके बाद मीडिया को कुछ नया मिल सके, और यही कोशिश एक बार chandrashekhar azad पर फिर आजमाई गई है। chandrashekhar azad ने उसके बाद जो जवाब दिया उससे ना सिर्फ मीडिया की बल्कि उन सभी की जो इस तरीके से जवाब की उम्मीद रखते हैं उनकी बोलती बंद करा दी। ये पूरी खबर बताएंगे, लेकिन उससे पहले आपको एक न्यूज पढ़ के सुना देते हैं। जनसत्ता की है, तीन दिन पहले की खबर है। यूपी उपचुनाव में से पहले चंद्रशेखर का मास्टर स्ट्रोक, अखिलेश मायावती की बढ़ जाएगी टेंशन। chandrashekhar azad के इस कदम से उत्तर प्रदेश की राजनीति में बड़ा असर पड़ सकता है। यही वजह है कि इस कदम से akhilesh_yadav और मायावती की टेंशन बढ़ गई है। दरअसल उत्तर प्रदेश में उपचुनाव होने वाले उपचुनाव को लेकर chandrashekhar azad ने ऐलान कर दिया कि सभी दस की दस सीटों पर चुनाव लड़ेंगे, लेकिन उन्होंने ये बिल्कुल नहीं कहा कि इससे akhilesh_yadav की या मायावती की टेंशन बढ़ जाएगी। लेकिन मीडिया जरूर बता रही है chandrashekhar azad बीजेपी सरकार को निशाना बना रहे हैं, बार-बार कह रहे हैं कि हमारी लड़ाई सत्ता से है, जो लोग सत्ता में बैठे हैं और काम नहीं कर रहे हैं, हमारी लड़ाई उनसे है और उनसे हमारा सवाल पूछना काम बनता है। लेकिन मीडिया हमेशा मायावती और akhilesh_yadav की टेंशन बढ़ाती है और इसलिए हम आपको बता रहे हैं कि मीडिया की साजिश हर बार फेल कर देते हैं chandrashekhar azad. दरअसल हाल ही में इंडिया न्यूज के मंच कार्यक्रम के दौरान तमाम नेता मौजूद हुए थे, वहां पर इंटरव्यू हुआ और ऐसे में chandrashekhar azad भी वहां पहुंचे। chandrashekhar azad से ये कहा गया कि मायावती आपसे डरती हैं, जिसके बाद chandrashekhar azad ने जो जवाब दिया वो समाज, पूरे बहुजन समाज का दिल छू लिया। chandrashekhar azad ने साफ सीधे शब्दों में कह दिया कि आप ये कहकर कोशिश कर सकते हैं, पर मायावती कभी किसी से नहीं डरती। यहां तक कि उन्होंने ये कहा कि आज की राजनीति में मायावती जैसा मजबूत नेता आज तक कोई नहीं है। मायावती जिस समाज से हैं और एक महिला होने के नाते चार बार के मुख्यमंत्री रह पाना कोई बच्चों का खेल नहीं है। मायावती बनना आसान नहीं है। वो हमारे परिवार की बड़ी हैं, आदरणीय हैं और उनका मार्गदर्शन में हम चलते हैं। वो हमारे लिए हमेशा आदरणीय हैं, वो हमारे परिवार की बड़ी हैं। जो मिशन अंबेडकर साहब ने चलाया, उसके बाद कांशीराम ने, उसके बाद मायावती ने, और मैं अब उसको साकार करने का काम करूंगा। लगातार chandrashekhar azad संसद से सड़क तक अपने समाज की आवाज उठा रहे हैं और इस मामले में लगातार लोग उनको तारीफ कांशीराम से जोड़ रहे हैं और कह रहे हैं कि कांशीराम ने एक बार कहा था कि अगर आप हमारे संसद में बोलने नहीं देंगे तो हमारी बोलती बंद नहीं होगी, हम सड़क पर आकर अपनी आवाज उठाएंगे। और chandrashekhar azad अब वही करते हुए नजर आ रहे हैं। अगर उन्हें संसद में बोलने नहीं दिया जाता, उन्हें बोलने का समय नहीं दिया जाता, तो वो सड़क पर आकर बोलना शुरू कर देते हैं। और इस बार उन्होंने बजट पर बोला है और बजट को लेकर लगातार chandrashekhar azad सुर्खियों में बने हुए हैं। सोशल मीडिया पर लोग लगातार उनकी तारीफ कर रहे हैं, वो सब भी बताएंगे, लेकिन सबसे पहले chandrashekhar azad ने एक बार फिर ट्वीट किया है और बजट पर क्या कुछ मांगे रखी है और साथ ही साथ ये भी बता रहे हैं कि जो पैसे हम मांग रहे हैं उसके लिए अगर आप पूछेंगे कि ये पैसे कहाँ से आते हैं तो उसका भी हम समाधान बता देते हैं कि ये पैसे कहाँ से आएंगे। क्या कुछ लिखा है chandrashekhar azad ने, वो अकबर आपको पढ़कर बता देते हैं। chandrashekhar azad लिखते हैं, बजट में उठाई गई मांग, बहुजन गरीब कल्याण योजना लागू करो। बहुजन यानी एससी एसटी ओबीसी वर्गों के 10 करोड़ अत्यंत गरीब परिवारों को चिन्हित करके उन्हें 1 लाख रुपए प्रति परिवार सालाना दिए जाएं। आजादी के 77 साल के बाद भी देश का बहुजन एससी एसटी ओबीसी वर्ग अत्यंत गरीब के हालत में घुटन का जीवन जीने के लिए मजबूर है। तमाम योजनाओं के बावजूद भी हम अपने इन वर्गों को देश की मुख्य धारा और संसाधनों में उचित हिस्सेदारी नहीं दिलवा पाए हैं। इस बजट में समाज कल्याण एवं अधिकारिता मंत्रालय का बजट मात्र 13,000 करोड़ रुपए है, जो कुल बजट के का मात्र 0.27% है। जनजातीय कार्य मंत्रालय का बजट भी 13,000 करोड़ रुपए है, इसे भी जोड़ लें तो दोनों को मिलाकर 26,000 करोड़ रुपए बनता है, जो कुल बजट के 48.20 लाख करोड़ रुपए का लगभग शून्य दशमलव पाँच चार प्रतिशत ही है, जबकि इन वर्गों की जनसंख्या 80 प्रतिशत से ज्यादा हिस्सेदारी है। ये सरासर अन्याय है जिसे बहुजन समाज अब और सहन नहीं करेगा। इन वंचित वर्गों के लिए अब कुछ बड़ा करना होगा। आगे लिखते हैं, मेरा प्रस्ताव है कि इन वर्गों के आर्थिक उत्थान के लिए सरकार एक बड़ी योजना की घोषणा करे। इन योजना में बहुजन यानी एससी, एसटी, ओबीसी वर्गों के 10 करोड़ अत्यंत गरीब परिवारों को चिन्हित करके उन्हें एक लाख रुपए प्रति परिवार सालाना दिए जाएं। इन योजना का कुल 10 लाख करोड़ रुपए का खर्च सालाना आएगा। इस बजट का लगभग 20 प्रतिशत होगा, परंतु फिर भी यह इन वर्गों की 80 प्रतिशत जनसंख्या के अनुपात में यह बहुत कम होगा, परंतु एक शुरुआत इससे की जा सकती है। इस क्रांतिकारी योजना से एससी, एसटी, ओबीसी वर्ग के इन करोड़ों परिवारों को आत्मसम्मान का जीवन अवश्य मिल जाएगा। अब आप प्रश्न ये पूछेंगे कि यह पैसा आएगा कहां से? पिछले 10 सालों में ही धन्ना सेठों का 16 लाख करोड़ रुपया माफ कर सकते हो, कॉरपोरेट टैक्स घटाकर लाखों करोड़ रुपए का चूना सरकारी खजाने को लगा सकते हो, पीएलआई स्कीम के नाम पर लाखों करोड़ रुपए कॉरपोरेट घरानों पर लूट सकते हो, उन्हें इंसेंटिव के नाम पर तरह-तरह की छूट दे सकते हो। पिछले 10 सालों में लगभग 120 लाख करोड़ रुपए का कर्ज ले सकते हो, पेट्रोल डीजल पर 10 गुना तक एक्साइज ड्यूटी बढ़ाकर वसूली कर सकते हो, आरबीआई से लाखों करोड़ रुपए का डिविडेंड ले सकते हो, तो गरीबों को पैसा क्यों नहीं दे सकते? लगातार जो है चंद्रशेखर अपनी आवाज तो उठाते हैं और साथ में समाधान भी बता रहे हैं। अगर आप सवाल पूछेंगे, सरकार अगर पूछेगी चंद्रशेखर से कि जो बजट आप मांग रहे हैं वो पैसे कहां से लाएं, तो उसका भी वो जवाब दे रहे हैं कि अगर आप इतने करोड़पतियों का कर्जा माफ कर सकते हो और इस तरीके से तमाम चीजें कर सकते हो तो गरीबों को पैसे क्यों नहीं दे सकते। आज हमारी अर्थव्यवस्था मांग की कमी से जूझ रही है। यदि 10 लाख करोड़ रुपया गरीब बहुजन परिवारों को मिलेगा तो इससे अर्थव्यवस्था में मांग बढ़ेगी, इससे निवेश बढ़ेगा, रोजगार बढ़ेगा और अंततः सरकार का टैक्स भी बढ़ेगा। तो लगातार chandrashekhar azad बता रहे और उसका सारा हिसाब जो वो दे रहे और कह रहे कि अगर इतने बजट से पैसे देती है इन गरीब परिवारों को तो अंततः फायदा भी सरकार को होगा, रोजगार बढ़ेगा और लास्ट में जो है सरकार के लिए टैक्स भी बढ़ेंगे। और अंत में लिखते हैं, अब चंद लोगों की तराजू से देश के संसाधन नहीं बटेंगे, अब संसाधनों का बंटवारा संख्या के आधार पर होगा। न तो अब वोट हमारा राज तुम्हारा चलेगा, और न तो वोट हमारा नोट तुम्हारा चलेगा। और इसको लेकर लगातार chandrashekhar azad सुर्खियां बटोर रहे हैं। समाज जो है, बहुजन समाज उन्हें अपना हीरा मानता है और लगातार ये कहने लगे हैं कि chandrashekhar azad वो शेर है जिसको चुप कराना नामुमकिन है। संसद में एक ही एकलौता दलित नेता जो है पूरे बहुजन समाज के लिए आवाज उठा रहा है और अब ये आवाज बंद नहीं होगी। एक यूजर लिखते हैं, भाई chandrashekhar azad समाज का हीरा है, जिन लोगों ने कांग्रेस को वोट दिए वो भी जरूर सुने और अपने जितने जीतने वाले प्रत्याशी को बोले कि तेरे मुंह पर क्या घास उग गई है, जो आवाज कभी सड़कों पर गूंजती थी अब वह संसद में गूंज रही है। तो लगातार चंद्रशेखर की तारीफें हो रही हैं और ये भी कह रहे हैं कि जो लोग कांग्रेस को वोट देते हैं वो भी जरूर सुने। वहीं एक और यूजर ने लिखा है, नगीना लोकसभा सांसद माननीय chandrashekhar azad जी को आप सभी साथी सुने और अपने अपने साथियों को भी शेयर करें। जय भीम। वहीं एक और यूजर ने लिखा है, आज लोकसभा में chandrashekhar azad जी ने बजट पर अपनी बात रखी, वोट हमारा राज तुम्हारा नहीं चलेगा, नहीं चलेगा, वोट हमारा नोट तुम्हारा नहीं चलेगा, नहीं चलेगा। तो लगातार हम आपको बता रहे हैं कि किस तरीके से chandrashekhar azad अपने समाज की आवाज उठा रहे हैं और अब जिस तरीके से मीडिया लगातार बहुजन नेताओं में फूट डलवाने की कोशिश करती रहती है और ये बताने की कोशिश करते रहती है कि चंद्रशेखर के आ जाने से मायावती की टेंशन बढ़ेगी, और चंद्रशेखर ने इसका साफ-साफ उत्तर दे दिया कि मायावती कभी किसी से ना डरी हैं और ना ही वो डरती हैं। मायावती होना बच्चों का खेल नहीं है। मायावती अपने आप में एक ऐसी नेता है जो आज की राजनीति में मायावती जैसा नेता अब तक कोई नहीं है। मायावती बनना आसान नहीं है। पूरी बातचीत पर अपनी प्रतिक्रिया जरूर दीजिए।
national dastak की आपसे गुजारिश है कि अगर इसको बचाना चाहते हैं तो national dastak को SUBSCRIBE करने के लिए रेड कलर के SUBSCRIBE बटन को दबाएं, फिर बेल आइकन की घंटी दबाएं। national dastak को बचाने के लिए बहुत ज़रूरी है कि हर खबर को शेयर करें, लाइक करें, कमेंट जरूर करें।